हेलो गाइस, तो गाइस क्या elvish yadav और राघव शर्मा की पिटाई हुई है? क्या दोस्तों elvish yadav और राघव शर्मा को जनता ने बीच रास्ते पर मारा है? जी हाँ दोस्तों, ऐसी खबर आ रही है और ऐसे एक वीडियो वायरल हो रहा है जहां पर ऐसा बताया जा रहा है कि इन दोनों को जनता ने किसी बात के लिए मारा है। लेकिन दोस्तों ये खबर पूरी सच नहीं है और एक गलत तरीके से फैलाई जा रही है। अभी पूरी खबर क्या है वो मैं आपको बताऊंगा और इस खबर के ऊपर elvish yadav ने भी अपना रिएक्शन दिया है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये वीडियो तब का है जब हाल ही में elvish yadav जम्मू कश्मीर गए थे माता रानी के दर्शन करने के लिए, तो काफी फैंस ने उनको देख लिया था और घेर लिया था और उनके साथ में फोटो क्लिक करवाना चाहते थे। लेकिन कुछ फैंस के बीच में वहां पर धक्का मुक्की हो गई और झगड़ने लग गए, जिसके बाद वहां पर एक बंदे ने राघव शर्मा को पकड़ लिया और वो हाथापाई पे आने ही वाला था। लेकिन बाद में सभी लोगों ने समझाया कि भाई ये कौन है और हाथापाई करने की कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद उस मैटर को वहीं पे शांत कर लिया गया और जो बंदा राघव शर्मा से हाथापाई करने वाला था उस बंदे ने बाद में elvish yadav कटारिया के साथ में फोटोशूट भी कराया। यहाँ पर आप लोग इस फोटो को देख सकते हो। और इसी चीज को लेकर के elvish yadav ने भी अपना रिएक्शन दिया है और उन्होंने क्या कहा है, चलिए मैं आप लोग को उनका ट्वीट दिखाता हूं। दोस्तों elvish yadav के इस न्यूज के बारे में एक टाइम्स now बड़े न्यूज चैनल ने ट्विटर पे ट्वीट किया था और वहां पर यह लिखा था, यहां पर उन्होंने लिखा था कि elvish yadav और राघव शर्मा को भीड़ ने मारा, इस तरह का ट्वीट किया था टाइम्स now ने ट्विटर पर। अब दोस्तों इसी ट्वीट के ऊपर elvish yadav ने भी अपना रिएक्शन दिया और उन्होंने क्या कहा, चलिए मैं आपको दिखाता हूं। elvish yadav ने यह कहा कि जब तक ऐसे न्यूज वाले जिंदा हैं तब तक फेक नैरेटिव चलते रहेंगे। मारे पे हाथ उठाने वाला जिस दिन पैदा होंगे कलयुग का अंत आ लेगा। इस तरह कुछ उन्होंने हरियाणी भाषा में, यहाँ पर कुछ हिंदी में भी लिखा है जिसको आप लोग पढ़ सकते हो। और ये उन्होंने पूरा रिएक्शन दिया है इस पूरा मैटर पर जो कि सोशल मीडिया पर चल रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने आप लोग को पूरा मैटर समझा दिया कि आखिर वो वीडियो क्या था, उस वीडियो की पूरी सच्चाई क्या थी, वहां पे क्या हुआ था और elvish yadav ने इस पर क्या रिएक्शन दिया, पूरा मैंने आप लोग को यहाँ पर बता दिया है। बाकी अब आप लोग का इस पूरे मैटर पर आप लोग का क्या रिएक्शन है, आप लोग elvish yadav के बारे में क्या कहना चाहोगे और जो इस वीडियो को लेकर के फेक न्यूज चला रहे हैं उनको आप लोग क्या कहना चाहोगे, आप लोग आपकी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा।
जन- जम्मू के भाई सारे बहुत बढ़िया, ठीक है, मेरा लोगो तो दे दो यार, सब आ जाएगा, सब आ जाएगा, सब आ जाएगा, सब आ जाएगा। बहुत सारा प्यार और वैष्णो माता की बहुत बढ़िया, चलो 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 भाई, बहुत बढ़िया, बहुत।